लखनुव Academy of Pediatrics, Adolescent Health Academy लखनौ और डॉक्टर बेक्षेल की तिरफ से आप सबको World Environment Day बहुत-बहुत मुबारक को दोस्तों 5 जून को हर साल United Nations World Environment Day मनाता है और इसका मकसद है कि हम लोग अपने youths में, अपने masses में इस तरह की evidence करें कि हम लोग अपने environment को बहतर बना सकें ताके हमारे ecosystem से हम लोग जो होने वाली जो एक balance है उसको हम लोग disturb ना कर सकें इस साल का जो theme रखा गया है United Nations द्वारा वो रखा गया है ecosystem restoration यानि कि हम जो ecosystem को हम लोग जो दिरे दिरे जो destroy हो रहा है उसको हम लोग restore करें और ताके हम लोग की जिंदगी और बहतर बन सकें और इस environment में हम लोग का survival और बहतर हो सकें इसलिए पूरा decade लिया गया है इसलिए 2021 से लेके 2030 का पूरा एक 10 साल का उन्होंने program बनाया है कि हम लोग इसमें पूरे अपनी ecosystem को जिसमें हमारे पहाड, परवत, समंदर, मैदान और जितने भी खेत खली आने इन सब को हम लोग restore करें ecosystem restoration का मतलब होता है कि जो हमारी biodiversity है, उसको हम लोग संजोग के रखें और हमारे जो environmental जो degeneration हो रहे हैं, जो degradation हो रहे हैं और जो deforestation हो रहे हैं, इसको हम लोग रोकें इस साल पाकिस्तान को पूरा world host बनाया गया है, वो किस दे को celebrate करने के लिए और सारे दुनिया में इस दे को पूरी अच्छे तरीके से मनाई जा रहा है तो दोस्तों हम लोग आज बात करेंगे air quality index की, मैंने सुचा कि अपने इस video में आज कल जो air pollution हो रहा है, हम लोग अकसर देखते हैं, बात होती है कि air quality index हराब है, air quality index हमारी अच्छी हो गई है, तो what is AQI, इसके उपर मैंने सुचा कि अपना awareness पर हो ताकि आप लोगों को इस chemicals होते हैं, जो मिलके हमारे को air का जो एक तरह का आप बनाई कि वो air pollutants का लाते हैं, अब इसमें आपने अकसर सुना होगा कि PM 2.5 का जिकर आता है, PM 10 का आता है, और gases का जिकर आता है, ozone का आता है, तो PM का मतलब होता है, particleate matter और जो 2.5 micron से जो कम के जो diameter वाले होते हैं, उनको PM 2.5 micron वाले इनको particulate matter बोलते हैं, और PM 10 यानि कि जो थोड़े बड़े होंगे, इनका diameter दस micron के बराबर होता है, तो ये PM 10 होते हैं, इसके लावा इसमें NO2 gas, SO2 gas, ozone, हमारे जो chemicals हैं, inorganic particles, dust, pollen grains और सारे जो हमारे जो हवा में जो और तत्व मौजूद हैं, वो सारे हमारे air pollutants क को basically सारे इनके calculations किये जाते हैं और इसको एक index के form में हमें बताया जाता है, तो 0 से लेके 50 का जो index है, वो that is supposed to be the best, और ये कहा जाता है कि हमारे जो घर हैं, हमारे room के जो bedroom है, हमारे जो drying rooms हैं, इनका AQI जो है, वो तक्रीबन 50 से जादा नहीं होना चाहिए, इसके बाद आता इसको जो है, जो से लेके 100 ये भी आमारे good AQI कहलाता है और इसको हम लोग safe zone में कहते हैं, और इसमें अगर हमारे बाहर का air quality index 100 है, तो इसका मलत बाद हम लोग बहुत mischief होके अपने environment में घुम पिर सकते हैं और normal activities कर सकते हैं, बट अगर ये 100 से जादा है, तो ये खतरनाक ह और इसको पिर हम लोग not good for health मानते हैं तो 100 से लेके 200 तक इसको unhealthy माना जाता है और 200 से लेके 300 तक unhealthy with risk माना जाता है और above 500 अगर है तो it is very hazardous और 700 से उपर है तो it is very risky for your health और ये जानलेवा भी हो सकता और ऐसे में आपको पिर अपने घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए तो ये different air quality indexes हैं अगर आप देखें कि लगनों में जैसे अगर आप लोग गुमती जगर में जाएंगे तो हर जगापर ये इस तरह के boards लगे हुए हैं जिसमें display होता रहता है कि आपका air quality index कैसा चला है अच्छा last year जब संपूर्ण lockdown हुआ था तो हमारा AQI बहुत अच्छा हो गया था और यूरली 100 से नीचे रहता था बट इस साल हमने देखा है कि क्योंकि lockdown में भी moment restrict बहुत जादा नहीं रहे हैं तो इस साल हमारा AQI जो है वो 100 से उपर ही चला है आज भी मैं समझता हूं कि लखनों का जो AQI 35, 135 और 140 के बीच में चला है which is definitely not good for health अब बात करते हैं कि यह PM10 और PM2.5 से problem क्या हो सकती है इन particulate matters basically देखिए air क्या है जब हम सांस ले रहे हैं तो हमारे lungs में air जा रही है और air के साथ साथ जो इसके pollutants है वो भी जा रहे हैं अब जाहिए जो PM10 particulate matters है वो थ Trachea है Bronchus है और Bronchios तक तो जाएंगे बट यह बहुत deep तक नहीं जाएंगे तो और इसके अलावा जो PM2.5 materials हैं यह हमारे 2.5 वाले बहुत deep हमारे lungs material तक जा सकते हैं वहां जाकर यह inflammation cost करेंगे, allergy cost करेंगे, उसमें swelling होगी, उसमें infection होगा हमारे lungs की जो capacities है, infections है, wheezing है, episodes है, asthma के episodes हैं, यह सारे बढ़ जाएंगे और यह देखा गया है कि जो लोग उन countries में रह रहे हैं जहां पर persistently air quality index बुरा रहता है, वहां पर उनका lung development बच्चों का अच्छा नहीं हो पाता है, वहां पर उनके shorter life span है, यानि कि एक average जिंदगी है, उससे कम उनकी जिंदगी हो जाती है, तो जाहर से बात है देखिए, air हमारी जीवन का एक बहुत important हिस्सा है, और अगर हमारे आसपास की वातावरण की air प्रदूशीत है, polluted है, तो यह हमारे health को directly effect करता है, तो अब इसलिए हमें करना क्या जाहिए, अब जाहर से बात है, आप देख रहे हैं कि आज बड़ environment है, हर आपनी पेड लगाने की selfie डाल रहा है, videos डाल रहा है, तो मैं यह सबसे अपील करना चाहूंगा कि भाई, आप लोगों ने जो पिछले साल पेड लगाये थे, या आज से चार साल बात जो selfie आपने लगाई थी, अपने पेड लगाते वे, उसका भी दिखाएंगी उस साल में क्या हुआ, एक साल में वो पेड कहा तक पहुंचा, हर साल सिर्फ सेलफी खिचाने के लिए या फोटो कीचने के लिए, यह हमारा डे नहीं होना चाहिए, हमें अपने वातावरान को seriously स्वस्त बनाने के लिए, पर्यावरान को बहुत अच्छा बनाने के लिए हमें इसमें जागरूप होना पड़ेगा, persistently हमें अपने पेड़ों को लगाना होगा, इन जो हमारे पेड लगे में इनको maintain करना होगा, सबसे जादा तो देखें हैं, जो emissions होते हैं, वो automobile से जादा सबसे जादा हमारा एयर प्रदेशित हो रही है, तो इसमें हमें एयर quality index को improve करन को कम करने के लिए, घरों में जाडों में जैसे कोईले का जलाना, पराली का जलाना और गरदा जैसे even AC और जो इस तरह के जो environment को जो नुफसान पहुचाने वाले जो गैजेट्स हैं, इनका हम लोग अगर कम इस्तेमाल करेंगे तो जहर से बात है, हम लोग अपने में जो जोगत रहें, क्योंकि जहर से बात है, जो हमारे natural habitat, जब आप हमारे natural habitat खतम हो जाएंगे, तो उनकी जगह हम pathogen लेंगे, और pathogen जब लेंगे, तो इस महामारी का रूफ में हमें आ सकते हैं, और आप देखें कितना असहाए हम लोग सब महसूस कर रहे हैं, कि हम लोग यस pandemic से दिएठ साल से जूज रहे हैं और अभी भी हम लोग इस pandemic से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं और आने वाले समय में भी अभी जल्डी कोई ऐसा नज़र नहीं आ रहा है कि जिससे हम लोग इस pandemic से बाहर निकल सकें ठीक है दोस्तों तो मैं समझता हूँ कि वर्ड पर्यावरार दिवस पे मेरा यह मैसेज है कि आप लोग अपने घरों को पर्यावरार अच्छा बनाने के लिए जाहर सबात आप इंडूर प्लांट्स लगाएं वेंट्लेशन अच्छा रखें दुआ कम करें अंगीठी और इस तरह के जो चूले जो हैं इसका नान-डीडेड़ेबल वेस्ट हैं इसको लोग भार फेक देते हैं उनको पर जानुमार खाते हैं तो इस तरह से हमारे अगर हम लोग देखें थो हम लोग परयावरा पने चाहिए अपने हमारे कड़म की तरफ से भी हम लोग एक्टिविटीज करते हैं different schools में हम लोग इस साल lockdown की वज़े से नहीं जा पाय otherwise हम लोग schools में जाके परयावर के उपर एसे लिखाना लोगों में awareness करना इस तरह की regular activities हम लोग करते हैं तो अपने इस वीडियो के माध्यम से मेरी स्कूलों से parents से, teacher से, बच्चों से सबसे ही अपील है कि आप लोग इस परयावरन को एक दिन का आउसर ना बना के one day affair ये 5th June का affair ना बना के इसको अपनी जिंदगी में इसको life style बनाईए अगर हमारा life style में हम लोग इने परयावरन का safety आ जाएगी तो जहर से बाते हम लोग इस चीज़ को बेतर बना सकते हैं अगर आप देखिए कि हर साल अब हम लोग के जो उत्राखंड है या जो हमारे जो glaciers हैं इसने भी आपदाएं आ रही हैं लाखों लोगों की जान इसमें जली जाती है क्योंकि यहाँ पर भी पहाल काटे जा रहे हैं वहाँ पर industries लगाई जा रही है ज़के बनाने के लिए वह दाइनमाइट का इस्तिमाल हो रही है तो जाहर से बाते इन सब चीज़ों से हमारे परयावरन को बहुत नुक्त नुक्वारा है सरक्षाइब को ध्याम में रखेएगे हमारे सारे प्रोग् вокulation बनाने जाहिए ताके हम अपने पर्यावण को हम इको सिस्टम को रेस्ट और कर सके और हमारा एको सिस्टम अगर रेस्ट और हगा तुम हमें ऐरे बचाओ कर सकते हैं अगर हमारे youth हमारा adult जागरी कोगा ठीक है दोस्तों तो मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए और अगर अबी तक आप लोगों मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो please मेरे चैनल को subscribe कीजिए और bell icon प्रेस कीजिए ताके ये वीडियो सारे लोगों में पहुंच सके थैंक यू बाइबाइ see you